कमल भासन ने किया आखरी फिल्म का एलान बोले इसके बाद इंडिस्ट्री से सन्यास ले लूंगा हिंदी और साउथ फिल्मों में अपने एक्टिंग से लाखों दिलों को जीतने वाले सुपरस्टार कमल भासन के फैंस के लिए बुरी खबर है खबरों की मानें तो कमल भासन जल्द ही फिल्मी दुनिया से सन्यास ले सकते हैं उनके सन्यास लेने की वजह हम बेहत खास है जो उनके फैंस को हैरान कर सकती है वहीं कमल भासन जल्द ही अपनी अगली फिल्म इंडियन दो की शूटिंग शुरूप करने वाले है अंग्रेजी वेबासिट डियेने की खबर के अनुसार कमल भासन ने आने वाले लोगसभा चुनाव को देखते हुए एक तिंग से खुद को अलग करने का फैसला किया है अपनी आने वाली फिल्म इंडियन दो की शूटिंग करने के बाद फिल्मी परदे को छोड़ सकते हैं उनकी इंडियन दो साल 1996 में आई फिल्म इंडियन का सीखवल है मीडिया से बात करते हुए कमाल भासन ने भी कहा है कि उनकी पार्टी इस बार के लोगसभा चुनाव में अपनी प्रतिनीधी उतारेगी इसलिए उनका विचार है कि इंडियन दो के बाद वे एक तिंग छोड़ दें कमल भासन ने कहा है कि एक तिंग छोडने के बाद भी वेहबत और प्रोडिूसर फिल्मों से जुड़े रहेंगे बतादें कि कमल भासन की राजनीतिक पार्टी मकल नीवी मयमिंट दिनों तमिलनाडू में काफी सक्रिये है हाल ही में एम एनेम ने गज तूफान से प्रभावित लोगों के पुनर उठान के लिए बेहत खास काम किया है नागपटिनम और वेदारण नियम के बीच तमिलनाडू तट पर तूफान गज सोलह नवंबर को पहुंचा था जिसमें 63 लोगों की जान गई और व्यापक स्तर पर नुकसान हुआ बात करें कमाल भासन की फिल्म इंडियन धोंकी तो इस फिल्म का निर्देशन हाल ही में रिलीज हुई फिल्म 2.0 के निर्देशक इस शंकर कर रहे है इस फिल्म में कमाल भासन के साथ कौन अभिनेत्री मुख्य भूमिका में होगी इसका अभी खुलासा नहीं हुआ है बता दें कि फिल्म 2.0 बॉक्स ऑफिस पर अच्छा खासा कलेक्शन कर रही है